Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं लेके आया हूं हमारा Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023 यानी कि नई सीआरपीसी का एक और वीडियो लेक्चर। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम शुरू करने वाले हैं Chapter number 2 of the new CrPC और हम कवर करेंगे अप टू सेक्शन नंबर 13। ये हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर होने वाला है क्योंकि एक नए कॉन्सेप्ट को बिल्ड करेगा कि नया सीआरपीसी अब किस किस टाइप के क्रिमिनल कोर्ट्स के बारे में बात करता है और अब किस प्रकार के जजेस कोर्ट्स में बैठा करेंगे। इसमें कुछ एक माइन्यूट चेंजेस भी हैं जिनके बारे में हम खास तौर पे देखेंगे। तो आज के इस वीडियो लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि नई सीआरपीसी में सर प्रोविजंस हैं किस टाइप के। अभी तक हमने इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर्स में क्या कवर कर लिया था, हमने डेफिनेशन क्लॉज कवर कर लिया था और हमने नई सीआरपीसी का एक ब्रीफ में इंट्रोडक्शन ले लिया था। तो अगर आपने उस वीडियो लेक्चर को मिस किया तो आप हमारे पिछले वीडियो में जाके उसको देख सकते हैं। ठीक है सर, तो आज जैसा कि आपको पीछे लिखा हुआ दिख रहा है, हम पढ़ रहे हैं Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023, जिसके हम Chapter नंबर 2 को आज डील करने वाले हैं, जिसका टाइटल क्या है, constitution of criminal courts and offices, यानी कि कौन-कौन से ऐसे क्रिमिनल कोर्ट्स हैं, क्रिमिनल लॉ को डील करने वाले कोर्ट्स हैं और वो कौन-कौन से ऑफिसेस हैं जिनका काम इस संहिता के अंदर में यानी कि इस एक्ट के अंतर्गत हमें पड़ेगा। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे आपको मेरे पीछे एक दिख रही है फोटो, जो कि फोटो है काफी इंटरेस्टिंग, क्योंकि यहां पे क्या लिखा हुआ है, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस कोर्ट। और हमने यहां पे क्या पढ़ा है कि जितने भी हम यहां न्यायालय को डील करते हैं नई सीआरपीसी में वो होते हैं सेशंस कोर्ट। तो फिर सर ये डिस्ट्रिक्ट क्यों लगा हुआ है? तो यहीं से आप लोगों का पहला कंफ्यूजन मैं दूर कर देता हूं कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में आप देखेंगे तो आमतौर पर आपको देखने को यही मिलेगा डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस कोर्ट। लेकिन डिस्ट्रिक्ट कोर्ट अगर कहीं लिखा हो तो इसका मतलब क्या होता है कि वो सिविल के मैटर को डील करेगा, और जहां सेशंस लिखा होता है वो डील करता है क्रिमिनल के मैटर में। और आमतौर पे एक ही कोर्ट में क्या करते हैं, किसी एक डिस्ट्रिक्ट जज के ऊपर दोनों रिस्पॉन्सिबिलिटी कर देते हैं, ऑल्दो नीचे सिविल जज और जुडिशियल मजिस्ट्रेट को डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। इसीलिए कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि district and sessions court criminal को डील करता है, ऐसा नहीं है। वो क्रिमिनल और सिविल कोर्ट का कम, एक कॉम्बिनेशन है जिसको वहां बनाया जाता है, जिसको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट स्टैंड करता है सिविल पे और सेशंस कोर्ट डील करता है क्रिमिनल पे। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे मेरे पीछे आपको दिख रहा है एक मैप, क्योंकि इस वीडियो लेक्चर को शुरू करने से पहले एक ब्रीफ आपके दिमाग में आइडिया होना चाहिए। अब जैसे कि आपको पता है कि ये है छत्तीसगढ़ का मैप और ये जो है पूरा का पूरा छत्तीसगढ़ की बाउंड्री लाइन है। अब छत्तीसगढ़ अपने आप में एक बहुत बड़ा एरिया है, यानी कि वहां पे कई थाउजेंड किलोमीटर्स का एरिया होगा। तो वहां पे किसी एक पर्सन को हम बोलेंगे तुम यहां के क्या बन जाओ, डिस्ट्रिक्ट या ऑब्लिक सेशंस जज, और तुम यहां के सारे कानूनी मैटर को डील करो, तो उसके लिए तकलीफ बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि इतने बड़े एरिया में सारे के सारे क्रिमिनल मैटर का ट्रायल एक ही जगह पे एक ही कोर्ट में हो, ये पॉसिबल नहीं है। और वैसे भी अगर पूरे स्टेट की एक कोर्ट रखने की बात करी जाए तो ऑलरेडी हमारे पास एक हाई कोर्ट है जो कि सर Bilaspur में स्थित है, ये तो हमें पता है। तो अब इनमें यहां पे क्या किया गया, आपको इस मैप में भी दिख रहा होगा, यहां पे छोटे-छोटे डिस्ट्रिक्ट डिवाइड किए गए।
Raipur, Bilaspur, रायगढ़, डोंगरगढ़, ऐसा वैसा कर करके इतने सारे यहाँ यहाँ पे देखिए ऐसे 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 बने हुए डिस्ट्रिक्ट्स हैं। अब आमतौर पे हम क्या देखते हैं, हर डिस्ट्रिक्ट को क्या बना दिया जाता है, डिवीजन, यानी कि ये एक डिस्ट्रिक्ट है, ये बन गया एक डिवीजन। और मान लेते हैं, ऑल्दो वो है नहीं, ज्योग्राफी के बच्चे मुझे माफ करें, लेकिन ये डिवीजन वो है नहीं, लेकिन हम मान लेते हैं कि ये Bilaspur है, तो Bilaspur को एक डिवीजन बना दिया और इसके नीचे आने वाले छोटे मोटे जो तहसील्स हैं इनको भी इसी डिवीजन के अंदर रख दिया और यहां पे बना दिया इन्होंने एक कोर्ट, यानी कि क्रिमिनल कोर्ट, जो कि Bilaspur डिवीजन के केसेस को डील करेगा। ये कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए कि ये डिवीजन का मतलब क्या होता है। ये मैंने पहले ही बता दिया ताकि आज हम वीडियो लेक्चर में जब सेक्शंस को डील करेंगे तो आपके मन में कंफ्यूजन ना आए। ठीक है सर, इसके बाद हमें दूसरी बात क्या पता होनी चाहिए, जैसे मान लेते हैं ये एक डिस्ट्रिक्ट है और ये एक डिस्ट्रिक्ट है, अगर राज्य सरकार चाहे तो इन दोनों को मिला के एक डिवीजन बना दे कि भाई ये दोनों डिस्ट्रिक्ट थोड़ा छोटे हैं, इनके ऊपर अलग अलग क्रिमिनल कोर्ट बनाने से अच्छा है कि इन दोनों की मिला के एक कोर्ट बना देते हैं, अब जो जनसंख्या है वो उतनी ज्यादा हैवी पड़ेगी नहीं और हमें ज्यादा अपॉइंटमेंट्स करने नहीं पड़ेंगे। तो ये बातें हमें ऑलरेडी पता चल चुकी हैं। ठीक है सर, ये बात अगर आपको क्लियर हो गई है तो अब हम आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि हमारे पास क्या है। अब हमारे पास एक और बात है इंटरेस्टिंग जो हमें पता होनी चाहिए, वो क्या है सर, कि हमारे पास हायरार्की ऑफ कोर्ट्स क्या है। तो हमें पता होना चाहिए कि सबसे ऊपर हमारे पास सुप्रीम कोर्ट है, उसके नीचे काम करती है हाई कोर्ट, उसके नीचे काम करता है हमारा sessions court oblique district court, लेकिन हम सीआरपीसी पढ़ रहे हैं तो हमारा लेना देना किससे है, केवल सेशंस कोर्ट से। सेशंस कोर्ट में कौन कौन होता है, सेशंस कोर्ट में दो लोग काम करते हैं, एक डिस्ट्रिक्ट जज यानी कि आपका सेशंस जज और एक होता है एडिशनल सेशंस जज। और इस सेशंस कोर्ट के नीचे काम कौन करता है, इस सेशंस कोर्ट के नीचे सर काम करते हैं एडीजे के जस्ट नीचे एसडीजेएम यानी कि सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट। इनके नीचे काम कौन करता है सर, इनके नीचे काम करते हैं सीजेएम। सीजेएम के नीचे काम कौन करता है, जेएमएफसी और जेएमएससी। ठीक है सर, ये हमें पता है। ये मैंने आपको क्यों बताया, अभी आपको थोड़ा सुनने में बोरिंग लग रहा होगा कि इतनी राम कहानी क्यों बता दी, मैंने इसलिए बता दी ताकि आज आगे जब हम सेक्शंस को पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में कंफ्यूजन ना हो। अब हम लोग फटाफट पढ़ना शुरू करते हैं सेक्शंस को, जो कि हमारे पास है सबसे पहला section, section number six, chapter number two में पहला सेक्शन हमें क्या मिलेगा, नई सीआरपीसी में सेक्शन नंबर सिक्स। क्या कहता है ये, beside the high court and the court constituted under any law other than this Sanhita there shall be in every state the following classes of criminal courts namely. ये कह रहा है एक हाई कोर्ट को छोड़ दीजिए और स्पेशल कोर्ट्स को छोड़ दीजिए। स्पेशल कोर्ट्स क्या होते हैं, स्पेशल कोर्ट्स होते हैं जैसे कि पॉक्सो की अलग कोर्ट हो गई, एससी एसटी की अलग कोर्ट हो गई, इस तरह की अगर कोई अलग अलग कोर्ट बनी है, लोक अदालत एक अलग किस्म की कोर्ट हो गई, इस टाइप के कोर्ट्स को अगर आप हटा दें और हाई कोर्ट को अगर आप हटा दें तो हर स्टेट में इनमें से निम्न प्रकार की कोर्ट्स होनी जरूरी होंगी। कौन कौन सी कोर्ट है, court of sessions. Court of sessions का मतलब क्या है, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। एक डिस्ट्रिक्ट में या फिर एक डिवीजन में जो कोर्ट बनती है उसको कहते हैं सेशंस कोर्ट, यानी कि एक सेशंस कोर्ट जो सीधे हाई कोर्ट के जस्ट नीचे होगी वो होनी जरूरी है। उसके नीचे काम करेंगे judicial magistrate of first class, जिसको हम क्या कहते हैं, जेएमएफसी, यानी कि उन सेशंस कोर्ट के नीचे एक जेएमएफसी होना चाहिए, एक नहीं एक से ज्यादा जेएमएफसी होंगे। जेएमएफसी के नीचे काम कौन करेगा, judicial magistrate of the second class, यानी कि ये कौन हो गया, जेएमएससी, यानी कि judicial magistrate of second class, उसके ऊपर जेएमएफसी, उसके ऊपर सेशंस कोर्ट काम करेगी। और सेशंस कोर्ट के अंदर अलग अलग जजेस हैं, जैसे कि सेशंस जज, एडिशनल सेशंस जज, आपका सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट और चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, जिसको हम आगे पढ़ने वाले हैं। और उसके बाद आखिरी में क्या होना चाहिए, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट। अब ये जो चार हैं ये क्या है, कंपलसरी है, ये होना जरूरी है हर स्टेट में हाई कोर्ट के अलावा। ठीक है सर, बात क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। अब आपने देखना होगा कि यहां पे एक चीज का जिक्र नहीं है जो कि है मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। अब जो मैं आपको बता रहा था कि चेंज हुआ है, नई जो पुरानी वाली सीआरपीसी थी उसका सेक्शन 8 हमें क्या बताता था कि किसी भी एरिया को मेट्रोपॉलिटन एरिया कहा जाएगा अगर उसकी पॉपुलेशन 1 मिलियन से ज्यादा होगी, यानी कि बनता है 10 लाख, यानी कि किसी भी एरिया जहां पे 10 लाख से ज्यादा लोग रह रहे होंगे उसको हम कहेंगे मेट्रोपॉलिटन एरिया, और वहां के मजिस्ट्रेट्स कहलाते थे मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट्स। लेकिन नई Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita में मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट का नाम सबूत के साथ मिटा दिया गया है सर। अब यहां पे कोई मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट नहीं है, यहां पे अब आपको मिलेंगे केवल जुडिशियल मजिस्ट्रेट। तो ये पहला चेंज था जो आपको पता होना चाहिए। ठीक है सर, तो हमें क्लियर हो गया कि अब ऐसा मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट नाम की कोई कोर्ट एग्जिस्ट नहीं करती है। क्लासेस ऑफ क्रिमिनल कोर्ट में आपको पहले ही बता चुका हूं सर कि भाई हाई कोर्ट के नीचे अगर देखें तो यहां हमें पता चला एक सेशन, एक सेशंस कोर्ट होगी, सेशंस कोर्ट के अंदर जो है एक सेशन जज होंगे, एक आपके एडिशनल सेशन जज होंगे, फिर आपके सीजेएम होंगे, सीजेएम के नीचे जेएमएफसी होंगे और जेएमएफसी के नीचे जेएमएससी होंगे। ये हम आगे और डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको समझ में आता जाएगा। अभी हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। अब हमारे पास सेक्शन नंबर 7 है जो हमें कुछ बताने की कोशिश कर रहा है, इसको समझते हैं क्या कह रहा है। सेक्शन नंबर 7 कह रहा है every state shall be a sessions division और shall consist of session divisions and every session division shall for the purpose of this Sanhita be a district और कंसिस्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स। अभी क्या कह रहा है कि हर स्टेट अपने आप में एक सेशन डिवीजन होगा। अब यहां पे बात समझने वाली है, यानी कि अगर स्टेट गवर्नमेंट को सही लगे तो वो क्या कर सकती है, पूरे स्टेट को एक सेशन डिवीजन बोल सकती है और उसका एक सेशन कोर्ट बना सकती है, लेकिन ये कभी भी प्रैक्टिसेबल नहीं हो सकता। तो दूसरी बात यहां पे क्या कह दी, shall consist of sessions division, यानी कि एक स्टेट है तो या तो ये पूरा का पूरा एक सेशन डिवीजन हो गया या उसमें बहुत सारे सेशंस डिवीजन होंगे जो आमतौर पे सारे स्टेट्स में देखा जाता है, जैसे कि छत्तीसगढ़, यहां पे बहुत सारे सेशंस डिवीजन है। And every session division shall for the purpose of this Sanhita to be a district और कंसिस्ट ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स। अभी क्या कह रहा है कि ये जितने भी सेशंस डिवीजन है या तो वो एक डिस्ट्रिक्ट होंगे, भाई अगर पूरे के पूरे स्टेट को आपने एक सेशन डिवीजन बना दिया तो मान लिया जाएगा कि पूरे स्टेट में एक ही डिस्ट्रिक्ट है, और अगर बहुत सारे सेशंस के डिवीजन हैं तो इसका मतलब यह है कि बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं। सेशंस का डिवीजन मतलब क्या है कि अलग-अलग सेशंस कोर्ट को उनका जुरिस्डिक्शन बांटना पड़ेगा कि भाई ये वाला जो कोर्ट है ये केवल Bilaspur के मैटर को देखेगा, ये वाला जो कोर्ट है केवल Raipur के मैटर को देखेगा, और ये वाला जो कोर्ट है ये केवल रायगढ़ के मैटर को देखेगा। ये सेशन डिवीजन बांटने की वजह है। ठीक है sir, the state government may after consultation with the high court alter the limits और the number of such division and districts. अब यहां पे क्या किया, राजा बनाया गया है स्टेट गवर्नमेंट को, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट के पास एब्सोल्यूट पावर नहीं है। स्टेट गवर्नमेंट को इस संहिता में जो भी डिसीजंस लेने हैं, मेजॉरिटी ऑफ द डिसीजंस वो हाई कोर्ट की कंसल्टेशन से लेगा। अब यहां पे हाई कोर्ट की कंसल्टेशन से वो क्या कर रहा है, स्टेट गवर्नमेंट को क्या करना है, यह तय करना है कि भाई Bilaspur का जो सेशन डिवीजन है ना, इसमें से ये जो कोनी वाला एरिया आता है इसको निकाल के Raipur के सेशन डिवीजन में देना है। तो स्टेट गवर्नमेंट ये कर सकती है, यानी कि जो आपका डिवीजन है, यानी कि Bilaspur के जो न्यायालय है उसके अंदर जो एरिया आता है उसमें अगर कुछ बदलाव करने हैं तो वो स्टेट गवर्नमेंट कर सकती है। लेकिन स्टेट गवर्नमेंट को कब कर सकती है, जब स्टेट गवर्नमेंट हाईकोर्ट से कंसल्ट करे। हाईकोर्ट से उसको पूछना पड़ेगा, उससे चर्चा करनी पड़ेगी कि मैं ऐसा करने का सोच रहा हूं, क्या ये करना सही होगा, और हाईकोर्ट ने बोला तो वो ऐसा कर सकता है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास आता है sub clause three. Sub clause three क्या बता रहा है? The state government may after consultation with the high court divide any district into sub divisions and may after may alter the limits and numbers of such sub divisions. अभी क्या कह रहा है, यहां फिर से क्या हुआ, स्टेट गवर्नमेंट के पास एक पावर दी गई। स्टेट गवर्नमेंट क्या करेगा, हाई कोर्ट से कंसल्ट करेगा। यानी कि स्टेट गवर्नमेंट अगर चाहे तो Bilaspur का जो एरिया है इसको सब डिवीजन में तोड़ सकता है, जैसा कि हम आमतौर पर देखते हैं हर डिस्ट्रिक्ट में होता है। हर डिस्ट्रिक्ट में एसडीएम ऑफिसर्स होते हैं जो कि सब डिवीजन के मजिस्ट्रेट्स होते हैं और उनके ऊपर एक कलेक्टर काम करता है जिसको हम कहते हैं डीएम, जो कि डिस्ट्रिक्ट का मजिस्ट्रेट होता है। तो सेम कॉन्सेप्ट यहां पे भी है कि अगर स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो वो हाई कोर्ट से कंसल्ट कर लेने के बाद किसी डिस्ट्रिक्ट को क्या करेगी, ब्रेक कर देगी, किसके बीच में, सब डिवीजन्स के बीच में। जैसे कि उसने अगर चाहे तो Bilaspur को वो ब्रेक कर लिया, कैसे कि Bilaspur में कोनी एक सब डिवीजन बना दिया, जो आपका आ, आ, गोल बाजार का एरिया है उसको एक सब डिवीजन बना दिया, फिर आपका तेलीपारा को एक अलग सब डिवीजन बना दिया, Mangla Chowk को एक अलग डिवीजन बना दिया। इस तरह के काम जो राज्य सरकार है वो कर सकती है, लेकिन एब्सोल्यूट पावर नहीं है, उसको हाई कोर्ट से कंसल्ट करना पड़ेगा। और ये सब डिवीजन में क्यों डिवाइड कर रही है, इस बात का ध्यान रखिएगा, सेशंस कोर्ट के लिए डिवाइड कर रही है, किसी और पर्पस के लिए नहीं। हो सकता है किसी और पर्पस के लिए वो अलग तरीके से डिवाइडेड हो, लेकिन सेशंस कोर्ट के जुरिस्डिक्शन को बांटने के लिए वो ऐसा डिवीजन कर रही है। उसके बाद आता है sub clause four, the sessions division, district and sub division existing in a state at the commencement of this Sanhita shall be deemed to have been formed under this section. ये बड़ी मामूली सी बात कह रहा है कि अब ये संहिता आई है 2023 में। अब 2023 में हिंदुस्तान में बहुत सारे स्टेट्स हैं, बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं, बहुत सारे कोर्ट्स हैं और बहुत सारे सब डिविजनल एरियाज भी हैं। तो ये ये कह रहा है कि संहिता के लागू हो जाने के बाद ऐसा मान लिया जाएगा कि वो जितने भी सब डिविजन्स या डिस्ट्रिक्ट या सेशंस इस वक्त काम कर रहे हैं वो इसी सेक्शन के अंतर्गत बने हैं, क्योंकि लागू उस वक्त कौन सा कोड रहेगा, यही वाला कोड रहेगा। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। अब हमारे पास आता है सेक्शन नंबर एट, जो कि बात करता है कोर्ट ऑफ सेशंस की, यानी कि जो सबसे इंपॉर्टेंट हमारे पास कोर्ट है, जो कि ट्रायल कोर्ट होता है, जहां पे आप अगर आपने कभी गलती से किसी का मर्डर कर दिया तो आप इसी कोर्ट में पहुंचेंगे, जो कि है कोर्ट ऑफ सेशंस। इसमें हमारे पास टोटल है आठ सब सेक्शन और इनको पढ़ने की और समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन बहुत आसान है, तुरंत समझ में आ जाएगा। क्या कह रहा है ये सब क्लॉज वन इसका कह रहा है the state government shall establish a court of session for every session division. अभी क्या कह रहा है कि जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट है, यानी कि जो राज्य सरकार है, वो क्या करेगी, एक कोर्ट ऑफ सेशंस यानी कि सत्र न्यायालय जिसको हिंदी में कहते हैं, उसको स्टैब्लिश करेगी हर सेशन डिवीजन में। और सेशन डिवीजन से हम लोगों ने पहले ही क्या समझ लिया था, सेशन डिवीजन से हम लोगों को पहले ही समझ में आ गया था कि सेशन डिवीजन का मतलब होता है कोई एक डिस्ट्रिक्ट या फिर मल्टीपल डिस्ट्रिक्ट, यानी कि दो या उससे भी ज्यादा डिस्ट्रिक्ट्स हो गए तो वो क्या हो जाएगा, सेशंस डिवीजन हो जाएगा। ठीक है sir. Every court of session shall be presided over by a जज to be appointed by the high court. अभी क्या कह रहा है कि यहां पे जो है, जो आपका सेशंस कोर्ट है, यानी कि मान लेते हैं कि ये एक हमारी सेशंस कोर्ट है, तो उसका एक प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा जो क्या होगा, कोई जज होगा, और वो जज को कौन अपॉइंट करेगा, हाई कोर्ट अपॉइंट करेगा। अब यहां पे इसका जो प्रोवाइजो है सब क्लॉज 8 का, वो हमें बताता है कि ये कौन से अपॉइंटमेंट के बारे में बातें कर रहा है। आपको लगेगा ओ हाई कोर्ट अपॉइंट करता है मतलब हाई कोर्ट एग्जाम लेके करेगा, नहीं, इसका मतलब ये नहीं है। आपको सब क्लॉज 8 का प्रोवाइजो देखना होगा जो इस वीडियो लेक्चर में हम देखेंगे। उसके बाद क्या लिखा है, the high court may also appoint additional session जज to exercise jurisdiction in a court of session. अब यहां पे बात समझने वाली है, ये हमें क्या बताने की कोशिश कर रहा है, ये हमें ये बताने की कोशिश कर रहा है कि सर हमारे पास है एक कोर्ट ऑफ सेशंस, यानी कि कोर्ट ऑफ सेशंस हमारे पास है। अब इसके जो मेन मालिक है, जो सबसे टॉप बैठेंगे, उनका नाम होगा सेशंस जज, जो कि बताएंगे हाई कोर्ट। अब इसके बाद बोला कि ये अकेला जज कितना काम संभालेगा, तो ये चाहे तो इसके नीचे इन्होंने क्या किया, 3 या 4 या मान लेते हैं 4 एडिशनल सेशंस जज जो है वो भी हाई कोर्ट अपॉइंट कर सकता है। इनका काम क्या होगा, यहां एडिशनल का मतलब होता है कि अगर सेशन जज की पावर इतनी है तो जो एडिशनल होगा उसकी पावर थोड़ी कम होगी, लेकिन इक्विवेलेंट माना, माना जाता है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे हमारे पास और कौन सा है, अब यहां कह रहा है द सेशन जज of one session division may be appointed by the High Court to be the also an additional session judge of another division, and in such case he may sit for the disposal of, uh, of cases at such place or places in the other division as the High Court may direct. अब यहां पे क्या बोला गया है, ये जो है आपका हाई कोर्ट के थ्रू अपॉइंट हुआ किसी एक सेशंस कोर्ट का, यानी कि किसी एक डिस्ट्रिक्ट के कोर्ट का कोई एक इंसान जज बनाया गया। अब मान लीजिए कि जहां पे जुडिशरी में जजेस की इतनी कमी है हमारे देश में, पोस्टें आ नहीं रही हैं, लेकिन अभी तो आ गई हैं छत्तीसगढ़ में, लेकिन मान लेते हैं पोस्टें नहीं आ रही हैं, जजेस की वैकेंसी ज्यादा है और केसेस के नंबर बढ़ते ही जा रहे हैं, तो उस केस में अगर हाई कोर्ट को लगा तो उन्होंने बोला कि यार Bilaspur के जो सेशन जज है ना, उनको हमने एक एडिशनल चार्ज भी दे रखा है कि वो Raipur के एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज या एडिशनल सेशन जज का काम भी संभालेंगे। और उस केस में ये जो इंसान है, जिस भी हिसाब से हाई कोर्ट ने उनको प्रिस्क्राइब किया है उस हिसाब से उनको उस डिस्ट्रिक्ट का काम भी जाके संभालना होगा। और अगर वो चाहें तो हाई कोर्ट बता सकती है कि भाई पूरा काम तो नहीं दे सकते, तो आप Bilaspur के डिस्ट्रिक्ट जज तो रहेंगे ही, यानी कि सेशन जज तो रहेंगे ही, उसके साथ ही साथ आपको Raipur का एडिशनल सेशन जज बना रहे हैं और Raipur में आप केवल मर्डर के केसेस को संभालेंगे ताकि वहां पे पेंडेंसी कम हो जाए जब तक वहां पे कोई परमानेंट जज ना आ जाता हो। ये बात कर रहा है हमारा सब क्लॉज 4। अब सब क्लॉज 5 क्या कह रहा है, where the office of the session जज is vacant the high court may make arrangements for the disposal of any urgent application which is और may be made और pending before such court of session by an additional session जज, और if there be no additional session judge by chief judicial magistrate in the sessions division, and every such judge or magistrate shall have jurisdiction to deal with any such application. अब यहां पे समझने वाली बात है, ये क्या कह रहा है, ये हमें ये समझाने की कोशिश कर रहा है कि मान के चलिए कभी किसी डिस्ट्रिक्ट में कोई सेशन जज अवेलेबल नहीं है, यानी कि वो छुट्टी पे गया हुआ है, यानी कि उनकी वैकेंसी हो गई है, कोई रिटायरमेंट हो गया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा।
अब कोई अर्जेंट एप्लीकेशन है जहां पे सुनवाई होनी जरूरी है, तो हाईकोर्ट अगर चाहे तो सेशन जज के ना होते हुए किसी एडिशनल सेशन जज को बोलेगी कि तुम आओ और उसकी जगह पे वो केस को सुन के फैसला सुनाओ, क्योंकि इस वक्त उस केस का डिस्पोजल जरूरी है। अगर एडिशनल सेशन जज भी मौजूद नहीं हुआ तो वो किसी चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट को बोल सकती है कि आप आइए और आके यहां पे अपना फैसला सुनाइए। लेकिन एक बात इंटरेस्टिंग है कि जो सेशन जज और एडिशनल सेशन जज होते हैं इनकी पावर सेम होती है, ये दोनों फांसी तक की सजा सुना सकते हैं, लेकिन एक चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट सात साल से ऊपर की सजा नहीं सुना सकता है। तो इस केस में इसकी आखिरी लाइन हमें क्या बताने की कोशिश कर रही है कि अगर मामला चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट को हाईकोर्ट देती है, अगर आपका सेशन जज और एडिशनल सेशन जज दोनों ही मौजूद नहीं है और चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट को हाईकोर्ट ने बोला कि आप आके कार्रवाई करिए, तो उस वक्त के लिए चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास वो सारी पावर्स हो जाएंगी जो एक सेशन जज के पास होती हैं। ये बताने की कोशिश कर रहा है हमें सबसेक्शन फाइव। आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं सर। उसके बाद हमारे पास आता है सबसेक्शन सिक्स। ये कि हमें क्या बोल रहा है, the court of session shall ordinarily hold its sitting at such place और places as the high court may by notification specify, but if in any particular case the court of session is of opinion that it will be tend to the general convenience of the parties and witnesses to hold its sitting at any other place in the sessions division, it may with the consent of the prosecution and the accused sit at that place for the disposal of the case of the examination of any witness and witnesses therein. अब ये क्या कह रहा है, ये बात हमें सिर्फ इतनी बताने की कोशिश कर रहा है जो हम सबने देखा है कि अगर आप किसी डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं तो आपको पता होगा कि आपके डिस्ट्रिक्ट के उस एरिया में आपका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या सेशंस कोर्ट है। जैसे कि Bilaspur में नेहरू चौक के बगल में आपका सेशंस कोर्ट है। लेकिन यहां पे ये बात डिस्क्रिप्शन दी जा रही है कोर्ट ऑफ सेशंस को कि अगर कोर्ट ऑफ सेशंस को ऐसा लगा कि हम जहां पे बैठ रहे हैं वहां पे आज न्यायालय ना लगा के हमें अगर किसी दूर दराज के गांव में जाके अपना न्यायालय लगाना पड़ेगा ताकि दोनों पार्टीज का क्या हो, कन्वीनियंस हो, यानी कि दोनों की दोनों पार्टीज के लिए कन्वीनियंट रहे। अब मान के चलते हैं कि कोई ऐसा गांव है दूर दराज का जहां के लोग कोर्ट तक आ नहीं सकते, लेकिन हमारा जुडिशरी इस बात पे भरोसा करता है कि न्याय सबके लिए, तो उस केस में जुडिशरी के पास क्या ऑप्शन है कि वो अपना कोर्ट ऑफ सेशंस जो है वो उठा के कहां लगाएगा। इसका मतलब ये नहीं है कि पूरी बिल्डिंग को ले जाके गांव में शिफ्ट किया जाएगा, इसका मतलब ये है कि वहां के जुडिशियल ऑफिसर्स अपनी गाड़ियों में बैठ के उस गांव में जाएंगे और वहां पे वहां की प्रोसीडिंग चलाएंगे, जहां पे एग्जामिनेशन ऑफ विटनेसेस किया जा सकता है, एविडेंसेस को रिकॉर्ड किया जा सकता है और आर्ग्यूमेंट्स किया जा सकता है। इसमें एक डिटेल बात क्या है, it may with the consent of the prosecution and the accused. यहां पे बस एक चीज हमें कैच करनी है कि अगर उनको लगे तो वो कंसेंट ले सकते हैं दोनों पार्टीज का कि हम चाहें तो आप ही के एरिया में आके कोर्ट ऑफ सेशन अपना लगाना चाहेंगे। ये बात किताबों में अच्छी है लेकिन आमतौर पे बहुत कम देखा जाता है, क्योंकि कोर्ट ऑफ सेशन के पास इतना बर्डन है कि अगर वो एक केस के लिए कहीं और चले गए तो बाकी के पंद्रह केस यहाँ पे खराब हो जाएंगे। खराब इन द सेंस कि वो बहुत ज्यादा पोस्टपोन हो जाएंगे। अब हमारे पास सब क्लॉज सेवन है, the session जज may from time to time make orders consistent with the Sanhita as to the distribution of businesses among additional session जज। अब यहां पे हमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता रहा है सबसेक्शन सेवन कि जो सेशंस कोर्ट का जो मेन जज है यानी कि जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है उसके नीचे काम करने वाले जो एडिशनल सेशन जजेस हैं उनके लिए इस संहिता के अंतर्गत जो भी नियम उसको लगे वो बना सकता है उनके बिजनेस को मैनेज करने के लिए। जैसे कि जो मेन जज है किसी भी सेशंस कोर्ट का वो इस तरह के नियम बना सकता है कि सर मुझे अब ये लगता है कि ये जो पांच एडिशनल जज हैं इनमें से एक जज मैटर डील करेगा मर्डर के, एक जज डील करेगा जो सीजेएम से अपील आ रही है, एक डील करेगा जो जेएमएफसी से अपील आ रही है, एक डील करेगा केवल जनरल मैनेजमेंट का कोर्ट का। इस तरह से वो क्या कर सकता है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर्स कर सकता है। और ये पावर उसको कहां से मिली है, सब सब सेक्शन सेवन से, सेक्शन नंबर एट के। अब हमारे पास आता है आखिरी का जो हमारा सबसेक्शन है इसमें, जो कि काफी बड़ा है लेकिन बड़ा इंटरेस्टिंग भी है। The session जज may also make provision for the disposal of any urgent application in the event of his absence, inability to act by an additional session जज और if there be no additional session जज by chief judicial magistrate and such जज और magistrate shall be deemed to have jurisdiction to deal with such application. अब आप ये बोलेंगे कि सर ये तो पढ़ा हुआ सेक्शन लग रहा है, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। इससे पहले हमने जो पढ़ा था उसमें हाईकोर्ट अगर चाहे तो अगर सेशन जज मौजूद ही नहीं है, वहां वैकेंसी है, तो वो किसी एडिशनल सेशन जज को या चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट को ये पावर दे सकती है कि तुम उसकी जगह पे कार्रवाई करो, केस को सुनो और केस को डिस्पोज करो। यहां पे मान के चलिए कि सेशन जज क्या है, वो एप्लीकेशन कब दे रहा है, यानी कि वो किसी दूसरे जज को अपनी जगह काम करने को कब बोल रहा है, जब वो छुट्टी पे जा रहा हो या वो वहां पे जजमेंट ना सुना पा रहा हो या उसका नेचुरल जस्टिस का प्रिंसिपल वायलेट हो रहा हो, तो उस केस में वो क्या बोलेगा, यहां पे सेशन जज के पास भी पावर है कि वो किसी दूसरे अपने जूनियर जज को, लेकिन वो जूनियर जज कौन हो सकते हैं, या तो एडिशनल सेशन जज या तो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, इन दोनों को वो बोल सकता है कि आप मेरी जगह इस केस को सुनिए, और वो जिसको भी बोलेगा उसके पास वो सारी जुरिस्डिक्शनल पावर रहेंगी जो एक सेशन जज के पास होती है। ठीक है सर, अब एक्सप्लेनेशन में क्या दिया हुआ है, अब हमने वहां पे ऊपर एक शब्द देखा था अपॉइंटमेंट, कि क्या है भाई, हाई कोर्ट जो है अपॉइंट करेगी किसी भी सेशंस कोर्ट के लिए, क्या अपॉइंट करेगी, एडिशनल सेशन जज और सेशंस जज, यानी कि मेन जो जज होते हैं। लेकिन यहां पे अपॉइंटमेंट का मतलब इस एक्सप्लेनेशन में क्या बताया गया है, अपॉइंटमेंट का मतलब वो अपॉइंटमेंट नहीं है जिसके थ्रू उनको सर्विस में लाया जाता है। अपॉइंटमेंट का मतलब है उस पोस्ट में अपॉइंटमेंट, यानी कि आप जज कब बने, जब आपने सिविल जज का एग्जाम दिया, आप सिविल जज बने, उसके बाद प्रमोट होते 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 आप डिस्ट्रिक्ट जज, सेशन जज तक पहुंचे, वो अपॉइंटमेंट सरकार ने किया है। लेकिन आप जब जब आप सिविल जज बने तो वो अपॉइंटमेंट सरकार की तरफ से हुआ है, लेकिन आप जब वहां पे अपना ट्रांसफर करवा के आप आ, किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट जज में गए, यानी आपने एक सेशन से दूसरे सेशन में ट्रांसफर किया, यानी कि उस सर्विस के अंदर जब आपके ट्रांसफर्स हुए तब आपका जो अपॉइंटमेंट है ये उससे उसका मतलब है, यानी कि हाई कोर्ट उस अपॉइंटमेंट को डील कर रहा है, इस अपॉइंटमेंट को नहीं। उसके बाद आता है हमारे पास सेक्शन नंबर नाइन, यहां पे एट लिखा हुआ है लेकिन ये है सेक्शन नंबर नाइन। ये क्या कह रहा है, सेक्शन नंबर नाइन का सब क्लॉज वन कह रहा है in every district there shall be established as many courts of judicial magistrates of the first class and second class and at such places as the state government may after consultation with the high court by notification specify. ये क्या कह रहा है कि भाई किसी भी डिस्ट्रिक्ट में जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास और जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास की उतनी कोर्ट्स होंगी जितना स्टेट गवर्नमेंट को जरूरी लगे, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट हाई कोर्ट के कंसल्टेशन के बाद ही इतने कोर्ट्स को स्टैब्लिश करेगा। इसके बाद हमारे पास प्रोवाइजो आता है, provided that the state government may after consultation with the high court establish for any local area one or more special courts of judicial magistrates, यानी कि ये बात कर रहा है special court of judicial magistrate of the first class और of the second class and to try any particular uh, case or particular class of cases where any such special court established, no other court of magistrate in the local area shall have jurisdiction to try any case or class of cases. अब यहां पे क्या बात आई, यहां पे पहली बार शब्द आया स्पेशल का। स्पेशल का मतलब क्या है कि भाई जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास हमारे पास है, लेकिन यहां पे क्या हुआ, तो अगर ये पावर दी गई है स्टेट गवर्नमेंट के पास हाई कोर्ट से कंसल्ट करने के बाद कि अगर स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो वो स्पेशल क्या कर सकती है, जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास या सेकंड क्लास को बना सकती है। उसका काम स्पेशल क्यों है? वो स्पेशल काम इसलिए है कि वो चाहे तो उसको बोल सकती है कि ये स्पेशल जो आपका जेएमएफसी है ये केवल इस टाइप ऑफ केसेस को देखेगा, यानी कि अगर उसको लगता है कि इस मामले में चोरी के केसेस बहुत ज्यादा आ रहे हैं इस एरिया से, तो स्टेट गवर्नमेंट अगर चाहे तो एक special judicial magistrate first class बना सकती है जो केवल चोरी के मामले को डील करेगा। तो यहां पे जो है हमें प्रोवाइजो बता रहा है कि एक स्पेशल क्लास भी बनाई जा सकती है, किसकी, जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास की और जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास की। अब सेकंड क्या है, the presiding officers of such court shall be appointed by the high court. अब हमें क्या पता है, अब हमें पता चला सर यहां पे कि जेएमएफसी है और सर हमारे पास जो है एडिशनल सेशन जज है, ये सब तो है ही है, लेकिन इसके साथ ही साथ जो स्पेशल वाला जो मामला है कि जो special judicial magistrate first class है, इन सब का जो अपॉइंटमेंट है वो कौन कर सकता है, ये करेगा हाई कोर्ट, यानी कि हाई कोर्ट के थ्रू अपॉइंटमेंट्स होंगे। और यहां पे हमने पहली एक्सप्लेनेशन में पढ़ लिया है कि अपॉइंटमेंट का मतलब सर्विस में अपॉइंटमेंट नहीं, वहां उस पोस्ट पे अपॉइंटमेंट में हाई कोर्ट काम करेगी। The High Court may, whenever it appears it to be expedient or necessary, confer the powers of a judicial magistrate of first class or the second class on any member of the judicial service of the state functioning as judge in a civil court. अब यहां पे क्या मामला है, अब आप लोग कई बार देखते होंगे कि आप लोग जब पहली बार जज बनते हैं तो आप सिविल जज बनते हैं जो सिविल मैटर्स को डील करता है, लेकिन मान के चलिए कि कभी एकदम से बहुत ज्यादा नीड हो गई आपके डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट में कि कोई जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास यानी कि क्रिमिनल मैटर को डील करने वाला कोई व्यक्ति उपस्थित ही नहीं है, तो कौन, हाई कोर्ट जो है इसी सबसेक्शन नाइन, सेक्शन नाइन के सबसेक्शन थ्री की पावर का इस्तेमाल करते हुए क्या कर सकती है, कोई भी और जज जो पूरे स्टेट सर्विस में काम कर रहा हो उसको यहां पे कोई भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट की पावर दी जा सकती है जो कि ओरिजिनली एक सिविल कोर्ट में काम कर रहा हो। यानी कि अगर आप सिविल जज क्लास वन के रूप में काम कर रहे हैं तो आपको जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास बना सकती है कौन, हाई कोर्ट, एक नोटिफिकेशन निकाल के। क्यों? क्योंकि उसके पास ये पावर दी गई है सेक्शन नाइन के सब क्लॉज थ्री में। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। अब हमारे पास आता है सेक्शन नंबर टेन। ये क्या कहने की कोशिश कर रहा है, in every district the high court shall appoint a judicial magistrate of the first class to be the chief judicial magistrate. अब यहां से इंटरेस्टिंग बात शुरू हुई। अभी तक हमें क्या पता था, अभी तक हमें पता था सर कि एक सेशंस जज है, एक एडिशनल सेशंस जज है, फिर जे एम एफ सी है यानी कि जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास, फिर जे एम एस सी है यानी कि जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास। लेकिन अब इन दोनों के ऊपर यानी कि जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास के ऊपर एक शब्द आ गया है चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, यानी कि जुडिशियल मजिस्ट्रेट जितने भी हैं उनका चीफ। और इस पर्सन के बारे में क्या पता चला है हमें, उस पर्सन के बारे में हमें पता चला है कि ये पर्सन कौन होगा, जे एम एफ सी में से भी कोई होगा। और इसका मतलब यह है कि आमतौर पर जो प्रैक्टिसेबल है कोर्ट्स में वो ये है कि जो सबसे senior most judicial magistrate first class होता है उसको चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट का दर्जा दिया जाता है। The high court may appoint any judicial magistrate of the first class to be additional chief judicial magistrate and such magistrate shall have all or any of the powers of a chief judicial magistrate under this Sanhita और under any other law for the time being in force as the high court may direct. अब ये केवल इतनी सी बात हमें समझाने की कोशिश कर रहा है कि हाई कोर्ट क्या कर सकती है, किसी भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास में से किसी को सीजेएम बनाया और उन्हीं में से किसी को क्या बना सकते हैं, एडिशनल सीजे, सीजेएम, यानी कि एडिशनल चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट की पावर भी सीजेएम में से किसी एक को दे दी जाएगी, यानी कि जेएमएफसी में से किसी एक को दे दी जाएगी। कुछ ऐसा इंटरेस्टिंग बात इसमें नहीं था। अब सब क्लॉज 3 क्या कहता है, the high court may designate any judicial magistrate of the first class in any division as the sub divisional judicial magistrate and relieve him from the responsibility specified in this section and the, as the occasion requires. अब ये क्या कह रहा है कि किसी भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास को, यानी कि किसी भी जेएमएफसी को पावर दे सकते हैं सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट की, यानी कि उसके ऊपर एक और नया मजिस्ट्रेट आ गया कि अगर, अ, सरकार को ऐसा लगता है या हाई कोर्ट को ऐसा लगता है कि भाई जेएमएफसी में से सब डिवीजन हमने बताया था डिस्ट्रिक्ट को डिवाइड करते हैं सब डिवीजन्स में, उनके लिए एक अलग से क्या होना चाहिए, सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट होना चाहिए, तो वो सभी जेएमएफसी में से किसी एक को क्या बना सकते हैं, एसडीएमजे, यानी कि sub divisional judicial magistrate. Sub section 4 क्या कहता है, subject to general control of the chief judicial magistrate every sub division judicial magistrate shall also have and exercise such power और supervision and control over the work of judicial magistrate other than additional chief judicial magistrate in the in the sub division as the high court may by general और स्पेशल ऑर्डर specify in this behalf. अब ये क्या कह रहा है, ये केवल इतनी सी बात कह रहा है कि सर ये जो आपने चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट बनाया और ये जो आपने सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट बनाया, ये किसको कंट्रोल करेंगे, ये सभी जेएमएफसी को और जेएमएससी को कंट्रोल करेंगे, क्योंकि इनका जनरल कंट्रोल होगा, क्योंकि ये इसके सीनियर हो गए, जाहिर सी बात है सर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास आता है सेक्शन नंबर 11 जो कि बात करता है स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट्स की। ये क्या कह रहा है, सेक्शन 11 का सब क्लॉज 1 कह रहा है the high court may if requested by the central state government so to do confer upon any person who holds और has held any post under the government all और any of the powers conferred और conferable under this Sanhita on a judicial magistrate of first class of the second class in respect to particular cases और particular class of cases in any local area. ये सेक्शन जरा इंपॉर्टेंट है। ये क्या कहने की कोशिश कर रहा है, ये हमें ये बताने की कोशिश कर रहा है कि अगर कभी भी हाई कोर्ट के पास, यानी कि हाई कोर्ट को किसने रिक्वेस्ट किया, या तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने या तो स्टेट गवर्नमेंट ने, किस चीज के लिए कि वो किसी भी पर्सन को क्या कर दे, पावर दे दे जेएमएफसी की, यानी कि जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास या जेएमएससी की। आप सिविल जज का एग्जाम देने के बाद जेएमएफसी बनने में आपको 7-8 साल लग सकते हैं। अब ये क्या कह रहा है कि भाई आपको जेएमएफसी किसी भी इंसान को आपने जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास या सेकंड क्लास की पावर दे देनी है। अब ये कितना गलत लग रहा है सेक्शन सुनने में, इसीलिए जरूरी है पूरी बेयर एक्ट को अच्छे से पढ़ना, क्योंकि ये क्या कह रहा है, इसका प्रोवाइजो हमें बता रहा है कि ये किसी पर्सन को दे सकती है हाई कोर्ट। इससे पहले वाले सेक्शन में हमने क्या पढ़ा, पहले वाले सेक्शन में हमने ये पढ़ा कि हाई कोर्ट जो है क्या कर सकती है, किसी भी पर्सन को जेएमएफसी और जेएमएफसी की पावर्स को ग्रांट कर सकती है किसी पर्टिकुलर केस को या क्लास ऑफ केसेस को देखने के लिए। यानी कि पर्टिकुलर केस मतलब एक, एक स्पेशल मर्डर के केस को देखने के लिए या एक स्पेशल चोरी का केस देखने के लिए, या क्लास ऑफ केसेस मतलब कि अब से उस एरिया में जितने भी चोरी के केसेस आएंगे उसको देखने के लिए किसी भी पर्सन को जेएमएफसी की पावर दे सकती है। लेकिन ये सेक्शन अधूरा है इसके प्रोवाइजो के बिना, क्योंकि इसका प्रोवाइजो हमें यह बता रहा है दैट ये पावर तब तक नहीं दी जाएगी जब तक कि वो क्या है, ऐसा क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस पोजेस नहीं करता जो उसको वो बनाने के लिए सहमति रखे, यानी कि वो कोई जुडिशियल ऑफिसर ही होगा, किसी भी पर्सन को नहीं बनाया जा सकता उस तरह का जज। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। Such magistrate shall be called special judicial magistrate, और ऐसा जो मजिस्ट्रेट जो कि हाई कोर्ट किसी गवर्नमेंट के रिक्वेस्ट पे बनाएगी उसको हम क्या कहेंगे, स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट। ये हमें नीचे यहां लिखा दिख गया है, special judicial magistrate and shall be appointed for the term not exceeding 1 year. और ऐसा इंसान को केवल एक साल के लिए बनाया जाएगा, ताउम्र के लिए अपॉइंटमेंट नहीं हो रहा है। At a time and the high court may by general और स्पेशल ऑर्डर डायरेक्ट, ये हाई कोर्ट ही बताएगी जनरल या स्पेशल ऑर्डर से। अब हम आते हैं अपने सेक्शन नंबर 12 पे। ये हमें क्या बताने की कोशिश कर रहा है, subject to the control of the high court the chief judicial magistrate may from time to time define the local limits of the areas within which the magistrates appointed under section 9 or section 11 may exercise all or any, any of the powers with which they may have respectively been invested under this Sanhita, provided that the court of special judicial magistrate may hold its sitting at any place within the local area within its it is established. अब ये क्या कहने की कोशिश कर रहा है, ये हमें केवल इतना बताने की कोशिश कर रहा है कि जो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट है, यानी कि दोनों जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट्स हैं उनके ऊपर के जो पिताजी हैं, यानी कि जो मेन इंसान बैठे हुए हैं, वो ये बात तय कर सकते हैं। और स्पेशली वो लोग जो एसडीएमजे है, यानी कि सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट जो बना है, ये लोग अपने जुरिस्डिक्शन के किस किस एरिया में बैठेंगे। यानी कि चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास ये पावर है कि वो क्या करेगा, वो ये तय कर लेगा कि मैंने जो सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट कोनी के लिए बनाया था वो अब बैठेगा तिफरा में, और जो तिफरा के लिए बनाया था वो अब बैठेगा मंगला में, मंगला में जिसके लिए बनाया था वो अब बैठेगा कानन पिंडारी के एरिया में, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इस तरह के चीजें कौन तय कर सकता है, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट तय कर सकता है। और उसके साथ ही साथ हमें क्या पता चला कि जो स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट बना था इससे ठीक पिछले वाले सेक्शन में, वो क्या तय कर सकता है कि वो एक डिस्ट्रिक्ट में किस जगह बैठेगा, ये उसके ऊपर आ गया। May hold it sitting at any place within the local area within it is established, यानी कि जिस भी लोकल एरिया में उसको बनाया गया है उस लोकल एरिया में वो खुद तय कर सकता है कि वो किस जगह पे अपनी कोर्ट लगाना चाहता है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास आ गया इसका subsection 2, except as otherwise provided by such definition the jurisdiction and powers of every such magistrate shall extend throughout the district. अब भाई जब तक कि कोई एक्सेप्शन ना दे दिया हो इस एक्ट के अंतर्गत, तब तक कि कोई भी जज इस कोर्ट के अंदर बना है उसका जुरिस्डिक्शन कहां तक होगा, जहां तक वो डिवीजन फैला है, जहां तक वो डिस्ट्रिक्ट फैला है, जिस डिस्ट्रिक्ट का वो बना है उस डिस्ट्रिक्ट तक उसका जुरिस्डिक्शन रहेगा। Where the local jurisdiction of a magistrate appointed under section 9 or section 11 extends to an area beyond the district in which he ordinarily holds the court, any reference to in this Sanhita court of session or chief judicial magistrate shall in relation to such magistrate throughout the area within his local jurisdiction be construed unless the context otherwise requires as a reference to the court of session और the chief judicial magistrate as the case may be exercising jurisdiction in the said district. ये केवल इतनी सी बात बताने की कोशिश कर रहा है कि जब तक कि इस कोड में कुछ अलग से ना दिया हो तब तक माना जाएगा कि किसी ऐसे इंसान को जैसे कि सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट, ये मान लिया जाएगा कि वो अपने एरिया में ही जुरिस्डिक्शन को प्रैक्टिस कर रहा है अनटिल अनलेस इस कोड में अलग से बताया गया हो कि तुम्हारा जुरिस्डिक्शन दूसरा है, या ये अलग से बताया गया हो कि वो सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट जिसकी पावर एक्स्ट्रा थी, यानी कि जिसको अपने सब डिवीजन के एक्स्ट्रा में भी कोई दूसरा सब डिवीजन संभालने के लिए बोला गया था। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास आता है सेक्शन नंबर 13 जो आज के वीडियो लेक्चर का आखिरी है सेक्शन। सेक्शन 13 का सब क्लॉज 1 हमें क्या बता रहा है? Every chief judicial magistrate shall be subordinate to the sessions जज। अब ये सबऑर्डिनेशन बता रहा है कि कौन किसके सबऑर्डिनेट है, तो सारे के सारे जो सीजेएम है वो किसके जूनियर माने जाएंगे भाई? सेशन जज के। And every other judicial magistrate shall subject to the general control of the session जज be subordinate to the chief judicial magistrate. यानी कि क्या कह रहा है ये, हमारे पास एक सेशन जज है, उसके नीचे सीजेएम है और उसके नीचे जुडिशियल मजिस्ट्रेट है जो कि फर्स्ट क्लास या फिर सेकंड क्लास के हो सकते हैं। तो ये कह रहा है कि ये कंट्रोल करेगा सीजेएम को, सीजेएम कंट्रोल करेगा अपने नीचे के जुडिशियल मजिस्ट्रेट को। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि सीजेएम जो कंट्रोल कर रहा है उसमें भी सेशन जज का कंट्रोल रहेगा, यानी कि जो सेशंस के जज हैं वो उस पर नजर रखेंगे कि ये सही तरीके से कंट्रोल हो रही है कि नहीं चीजें। और उसके बाद आता है the chief judicial magistrate may from time to time make rules और give special orders consistent with this Sanhita as to the distribution of business among judicial magistrate subordinate to him. यानी कि सीजेएम जो है वो समय समय पे क्या करेगा, उसके नीचे जो जेएमएफसी या और जो जेएमएससी काम कर रहे हैं वहां उनके लिए बताता रहेगा इस संहिता के अंतर्गत कि तुम्हें ये काम करना है, तुम्हें वो काम करना है। उनके बीच पावर को डिस्ट्रीब्यूट करेगा, उनके बीच केसेस को डिस्ट्रीब्यूट करेगा, उनको डिस्ट्रिक्ट के अंदर ट्रांसफर कर सकता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा काम वो कर सकता है। ठीक है सर, ये बात यहां पे तय हो गई। अब हमारा आज का टॉपिक तो खत्म हुआ, लेकिन अभी भी आपके मन में कई कंफ्यूजन होंगे, तो उन कंफ्यूजन को पहले मैं यहां दूर करने की कोशिश करता हूं, उसके बाद भी बच जाएगा तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। हमें पता है सबसे ऊपर सुप्रीम कोर्ट है, उसके नीचे हाई कोर्ट है और हाई कोर्ट के नीचे काम करती है सेशंस कोर्ट। सेशंस कोर्ट के नीचे कौन काम करता है वो देखेंगे, लेकिन सेशंस कोर्ट में कौन होता है पहले वो देख लेते हैं। एक होता है सेशंस जज और एक होता है एडिशनल सेशंस का जज। उसके बाद हमने क्या देखा सर, उसके बाद हमने देखा कि एक सेशंस कोर्ट के नीचे सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट नाम की भी चीज होती है और उसके नीचे एक होता है chief judicial magistrate. Chief judicial magistrate के नीचे काम कौन करता है सर? एक काम करता है जेएमएफसी और एक काम करता है सर जेएमएससी, यानी कि judicial magistrate first class, judicial magistrate second class. अब हमें यह पता है कि इन दोनों में भी क्या हो सकते हैं, स्पेशल बनाए जा सकते हैं। ठीक है सर, अब हमें क्या पता है, इसमें एक एडिशनल भी बनाया जा सकता है, एडिशनल सीजेएम। अब हमें जब इतनी सारी चीजें पता है तो इसमें और एक दो स्पेशल बनाए जा सकते हैं। पहले ये चार्ट आप थॉरो कर लीजिए ताकि आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, ताकि हम अगले वीडियो लेक्चर में इसको और अच्छे से समझ पाए।
तो ये था हमारा आज का वीडियो लेक्चर जिसमें हमने डिस्कस किया कि क्रिमिनल कोर्ट्स नई सीआरपीसी में कौन-कौन से हैं और वो किस तरीके से काम करते हैं और उनकी पावर्स क्या हैं। अगले वीडियो लेक्चर में हम इसको और इन डिटेल और इन ब्रीफ में पढ़ेंगे। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट रह गया हो तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए all the very best, keep working hard and keep stay motivated. Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।